खुलेआम हुई big boss 17 के घर में चीटिंग, मुनव्वर नहीं, ये था असली विजेता। आखिरी मौके पर सलमान ने लगा दिया वीटो, मच गया बवाल। एल्विश के बाद फुकरे इंसान ने खोल दिया बहुत बड़ा राज, बता दिया अभिषेक से क्यों चिढ़ते हैं सलमान। वोटिंग में बहुत आगे था ये स्टार, आखिरी मौके पर बदला फैसला। जिस सनातनी लड़के ने मेहनत से कमाया नाम, माँ बाप का हमेशा किया सम्मान, उसे एक छोटा मोटा राइडर बताने की भूल कर बैठे सलमान। ब्रो सेना ने 24 घंटे में भाईजान की लगा दी वाट, पहाड़ी लड़कों ने बता दी औकात। जी बिल्कुल, जिस 26 साल के लड़के ने माँ बाप का किया नाम, अपनी मेहनत से बनाई पहचान, आज उसके खिलाफ बिग बॉस फिनाले में सलमान ने कह दी ऐसी बात, 24 घंटे भी नहीं लगे, ब्रो सेना ने भाईजान का कर दिया इलाज, खोल दिया बिग बॉस का असली राज। तो फुकरे इंसान ने बता दिया अभिषेक को सलमान ने क्यों नहीं पहनाया बिग बॉस 17 का ताज। जिस मुनव्वर ने सनातन का किया अपमान, खुलेआम हिंदू देवी देवताओं के खिलाफ दिया था विवादित बयान, उसे जानबूझकर सलमान ने बनाया सुपरस्टार। जीत चुके थे अभिषेक, ट्रॉफी थी पक्की, लेकिन इस एक कारण से आखिरी मौके पर सलमान ने कर दिया खेल। फुकरे इंसान ने बताई असली सच्चाई, एक नहीं दो दो पहाड़ी लड़कों का सलमान कर चुके हैं अपमान। बिग बॉस ओटीटी में अभिषेक मल्हान के साथ किया था खेल, इस बार अनुराग डोभाल का किया अपमान, फिनाले में धमकी देने लगे सलमान तो ब्रो सेना ने खड़ी कर दी बाट। बिग बॉस भले ही रियलिटी शो है, लेकिन फिर भी अक्सर शो पर आरोप लगते हैं कि यहाँ सब पहले से ही डिसाइड होता है। सोशल मीडिया पर चर्चा यह भी तेज है कि बिग बॉस विनर के नाम के साथ छेड़छाड़ हुई है। आखिरी मौके पर अंकिता के साथ आगे चल रहे थे अभिषेक, लेकिन फिर अचानक हुआ ऐसा खेल, छीन गया ताज। कैसे बिग बॉस 17 में सनातन का अपमान करने वाले मुनव्वर को चीटिंग कर बनाया गया विनर, वो जान लीजिए, लेकिन पहले ये बात आपको बताते हैं। बिग बॉस सीजन 17 के फिनाले में शो के पुराने सारे कंटेस्टेंट्स शामिल हुए, लेकिन अनुराग डोभाल नजर नहीं आए। ऐसे में उन्होंने ट्वीट कर बताया कि वो शो के फिनाले का हिस्सा क्यों नहीं बने। अनुराग ने लिखा, जो कोई भी पूछ रहा है कि मैंने बिग बॉस 17 का ग्रैंड फिनाले अटेंड क्यों नहीं किया, उनके लिए आत्मसम्मान के लिए मैं उसकी झूठी तारीफ भी नहीं कर सकता। जहां अनुराग ने सोशल मीडिया पर पोस्ट किया, तो वहीं दूसरी तरफ सलमान खान ने ग्रैंड फिनाले में अनुराग डोभाल का मजाक उड़ाया और कहा कि राइडर पहाड़ों में राइड कर रहा होगा। वहीं अनुराग ने हाल ही में एक इंटरव्यू में कहा कि बिग बॉस 17 का विनर पहले से ही फिक्स्ड है। उन्होंने कहा कि जो क्रिएटिव चाहेंगे वो विनर होगा। अब जान लीजिए कैसे इक्यावन साल के सलमान एक 26 साल के लड़के से पंगा लेने की भूल कर बैठे। उस पहाड़ी लड़के से जिसने अपनी मेहनत से अपना नाम कमाया, आज भी और हमेशा मां बाप का करता है सम्मान। अपने दम पर आज वो करोड़ों का मालिक है। दुबई से मंगाई गई महंगी महंगी कारें हैं, लाखों की बाइकें हैं। आज इस लड़के ने पहाड़ का नाम रोशन किया तो सवाल यह है कि क्या अनुराग डोभाल से डर गए थे सलमान? अब ब्रो आर्मी ने चौबीस घंटे में ही सिखा दिया सबक। वहीं अनुराग डोभाल के साथ बिग बॉस ओटीटी के रनर अप अभिषेक मल्हान उर्फ फुकरे इंसान ने भी अभिषेक के खिताब ना जीतने पर सलमान खान पर सवाल उठा दिए। फुकरे इंसान ने सोशल मीडिया पर पोस्ट कर लिखा, सलमान भाई के आगे अभिषेक नाम का बंदा जीत नहीं सकता।